The most awaited South Indian film KGF Chapter 2 का ट्रेलर हो चुका है लॉन्च। और लॉन्च होते ही इस ट्रेलर को दर्शकों का इतना प्यार मिला कि इस ट्रेलर ने कुछ ही सेकंड्स में इतिहास रच दिया। बीते दो साल से लोगों को KGF Chapter 2 का बेसब्री से इंतजार था। अब इंतजार की घड़ियां हो चुकी हैं खत्म, क्योंकि इसका ट्रेलर लॉन्च हो चुका है और अब दर्शकों को भी ये अंदाजा है कि ये फिल्म बहुत जल्द रिलीज होने वाली है। फिल्म केजीएफ के रियल स्टार रॉकी यानी यश की फिल्म का ट्रेलर एक ग्रैंड इवेंट के दौरान 27 मार्च को बेंगलुरु में लॉन्च किया गया। सोशल मीडिया पर इस ट्रेलर को लेकर धूम मची हुई है। इस इवेंट में साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के साथ साथ बॉलीवुड का भी दबदबा नजर आया। आइए आपको बताते हैं कि किस तरह से इस इवेंट के जरिए इस ट्रेलर को लॉन्च किया गया और कौन-कौन से मेगा स्टार्स इस इवेंट में मौजूद थे। फिल्म केजीएफ एक इंडियन पीरियड एक्शन फिल्म है। इसका पहला पार्ट यानी कि चैप्टर वन साल 2018 में रिलीज हुआ था। ये कन्नड़ भाषा की सबसे महंगी फिल्मों में से एक थी क्योंकि इस फिल्म का बजट था 80 करोड़ रुपए। इस फिल्म को मिली सफलता के बाद KGF Chapter 2 की शूटिंग साल 13 मार्च 2019 को शुरू हुई और तभी से लोग इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। 27 मार्च को बेंगलुरु में जब एक इवेंट के जरिए इस फिल्म के ट्रेलर को लॉन्च किया गया तो वहां पर साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के साथ-साथ बॉलीवुड के भी काफी नामी स्टार्स पहुंचे और इसका कारण था KGF Chapter 2 को साउथ इंडियन इंडस्ट्री के साथ-साथ बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ जोड़ा जाना। और ऐसा करने के लिए फिल्म के निर्माता निर्देशक ने इसमें बॉलीवुड का तड़का इस तरह से डाला कि इसमें बॉलीवुड के एक्टर्स को भी मेन भूमिकाओं में रखा गया, जैसे कि बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन और संजय दत्त इस फिल्म में मुख्य भूमिका में हैं। और यही कारण था कि जब बेंगलुरु में इस फिल्म का ट्रेलर लॉन्च किया गया एक इवेंट के जरिए, तो इस इवेंट में रवीना टंडन और संजय दत्त दोनों पहुंचे। लेकिन इस इवेंट में असल तड़का लगाया करण जौहर ने, जिन्होंने इस इवेंट को होस्ट किया। इस मेगा इवेंट की मेजबानी कोई साउथ फिल्म मेकर नहीं बल्कि बॉलीवुड फिल्म निर्माता करण जौहर कर रहे थे। संजय दत्त और रवीना टंडन इस फंक्शन में बतौर स्टार कास्ट शामिल हुए। वहीं एक्टर और निर्माता फरहान अख्तर भी इस इवेंट में मुख्य मेहमान थे, क्योंकि उनकी कंपनी एक्सेल एंटरटेनमेंट, जिसके ओनर्स हैं रितेश सिधवानी और फरहान अख्तर, उन्होंने और ए ए फिल्म कंपनी ने इस फिल्म को बनाया है। केजीएफ को कई सारी भाषाओं में बनाया गया। ये भाषाएं हैं कन्नड़, तेलुगु, हिंदी, तमिल और मलयालम। और इस फिल्म की रिलीज डेट को भी अनाउंस किया गया है, जो कि है 14 अप्रैल। PrashanthNeel के निर्देशन में बनी इस फिल्म को लेकर लोगों की काफी उम्मीदें हैं। इस फिल्म को PrashanthNeel ने ही इस फिल्म को लिखा भी है और होम्बले फिल्म्स बैनर के तहत विजय किरागंदूर ने इस फिल्म को निर्मित किया है। ये फिल्म 6000 स्क्रीन्स पर रिलीज होने वाली है, तो ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस फिल्म का रिलीज भी कितना बड़ा है। फिलहाल अगर ट्रेलर की बात करें तो ये ट्रेलर रिलीज होते ही हो चुका है जबरदस्त पॉपुलर और ट्रेंड में आ चुका है। आप भी देखिए इस ट्रेलर को और ट्रेलर के जरिए गेस करके हमें बताइए कि आपको ये फिल्म KGF Chapter 1 से ज्यादा बेहतर लग रही है या उससे कुछ कम आप इस फिल्म को आंक रहे हैं। कमेंट्स में लिखकर बताइए। आज के लिए बस इतना ही। एक और नए वीडियो के साथ कल होती है आपसे दोबारा मुलाकात। तब तक के लिए बाय बाय।